बड़े बुजुर्ग कहते हैं, एक अच्छा कवि कुछ भी करे कमाल ही करता है। वैसे ही अटल जी ने जो कुछ भी किया कमाल का ही किया। राजनीति हो, कविता हो या प्रेम हो, सब उन्होंने कमाल का ही किया। तीन बार भारत के प्रधानमंत्री पद संभालने वाले, भारतीय जनता पार्टी के सह संस्थापक रहे, भारतीय राजनीति के युग पुरुष भी कहे गए। कोई उन्हें सर्वकालिक महान कवि तो कोई उन्हें महान दार्शनिक की उपाधि से नवाजा है, कोई उन्हें मंत्रमुग्ध करने वाला वक्ता तो कोई उन्हें राजनीति के अजात शत्रु के नाम से जानता है। आज उन्हीं का पुण्यतिथि है। आज देश के पूर्व प्रधानमंत्री और देश रत्न अटल बिहारी वाजपेयी की चौथी पुण्यतिथि है। आज सवेरे भारत के राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अटल समाधि पर जाकर उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की। 40 वर्ष तक विपक्ष में रहकर सरकारों का सबसे प्रखर रूप से विरोध करते रहने वाले अटल जी अपने पूरे कार्यकाल में न कभी अभद्र हुए, न कभी अमर्यादित हुए। अटल जी विपक्ष के वैसे नेता थे जिनकी आलोचना को उस वक्त के प्रधानमंत्री भी ध्यान से सुनते थे। उन्होंने इस बात को साबित किया था कि विपक्ष का काम सरकार का विरोध करना नहीं होता, बल्कि केवल सरकार की गलतियों का, सरकार की गलत नीतियों का विरोध करना होता है। शायद यही कारण था कि विपक्ष का नेता होने के बाद भी उन्हें भारत का प्रतिनिधि बनाकर नरसिम्हा राव ने उस समय संयुक्त राष्ट्र भेजा था। भारतीय लोकतंत्र में सत्ता पक्ष का विपक्ष पर ऐसा विश्वास फिर कभी देखने को नहीं मिला। इस सब के इतर उनके जीवन का एक और भी पहलू है जिसके बारे में हम आपको बताएंगे। जिंदगी एक खूबसूरत यात्रा होती है, क्या पता किस मोड़ पर कौन सा लम्हा आपको जिंदगी जीने का एक मकसद दे दे, आपकी जिंदगी बदल दे। भारत के पूर्व प्रधानमंत्री अटल जी की जिंदगी के उस लम्हे को, उस प्रेम कहानी को हम आपको बताएंगे जिसे देश की राजनीतिक इतिहास के सबसे महान प्रेम कहानी के रूप में जाना जाता है। जी हाँ, हम आपको आज कहानी सुनाएंगे अटल बिहारी वाजपेयी और राजकुमारी कौल की। नमस्कार, मेरा नाम परितोष शाही है और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं।
मैं माँ भवानी टाइल्स दुकान से दूसरी बार डेढ़ लाख का टाइल्स लेके जा रहा हूँ। माँ भवानी बहुत अच्छा काम कर रही है और यदि आपको अपना घर बेहतर तरीके से बनाना है तो आप भी आकर के यहाँ से टाइल्स लेकर के जाएं।
कहानी तब शुरू होती है जब महात्मा गांधी के नेतृत्व में पूरे भारत में अंग्रेज के खिलाफ भारत छोड़ो आंदोलन चल रहा होता है। 9 अगस्त को भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत होती है। उस वक्त अटल बिहारी वाजपेयी की उम्र मात्र 18 साल थी। अटल जी ग्वालियर के विक्टोरिया कॉलेज से बीए की पढ़ाई कर रहे थे, साथ ही राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के एक सक्रिय सदस्य भी थे। रोज संघ के दफ्तर में उनका आना जाना लगा रहता था। उसी समय पढ़ाई के दौरान उन्हें एक लड़की पसंद आ गई। यह एक ऐसा दौर था जब बातें केवल आंखों आंखों में ही हो जाया करती थी। चेहरे का हाव भाव प्रेम के कई सारे सकारात्मक संदेश दे देते थे। उस समय बात करने के ज्यादा मौका नहीं मिल पाता था, लेकिन अटल जी ने हिम्मत करके एक दिन कॉलेज की लाइब्रेरी में बैठकर राजकुमारी को लव लेटर लिखा। राजकुमारी ने उस पर प्रेम पत्र को ले तो लिया, उसे पढ़ भी लिया, लेकिन उसका जवाब उन्होंने अटल जी को नहीं दिया। जवाब न मिलने पर अटल जी काफी निराश हुए। यह एक ऐसा दौर था जब समाज लड़के और लड़की की दोस्ती को स्वीकार नहीं करता था, इसलिए ये दोनों अपने प्यार का खुलकर इजहार करने से डरते थे।
लेकिन उन्हें क्या मालूम था कि इस प्रेम पत्र के कारण उस दिन के करीब 14-15 साल बाद हमेशा के लिए वही लड़की उनके जीवन में फिर से आने वाली थी। कॉलेज के बाद राजकुमारी के घर वाले उनकी शादी के लिए लड़का देखने लगे। तब उन्होंने अपने घर वालों के सामने अटल से शादी की बात रखी थी, लेकिन उनके परिवार वाले अटल के रहन सहन और उनके विचारधारा को देखकर अपनी बेटी के लायक उन्हें नहीं समझा। राजकुमारी भी अपने परिवार के खिलाफ उस समय नहीं जा सकी। परिवार वाले के दबाव में आकर रामजस कॉलेज में दर्शन शास्त्र पढ़ाने वाले ब्रज नारायण कौल से उनकी शादी हो गई और इधर अटल बिहारी वाजपेयी के घर वाले भी उन पर शादी का दबाव बना रहे थे। तब उन्होंने सोचा कि अगर मेरी शादी हो जाती है तो इसके बाद मैं सक्रिय रूप से राजनीति और देश सेवा नहीं कर पाऊंगा, इसीलिए उन्होंने शादी करने से मना कर दिया और अपना सारा समय राजनीति पर देने लगे। राजकुमारी शादी के बाद अपने पति के साथ दिल्ली चली गई। उन्नीस सौ सत्तावन में हुए लोकसभा चुनाव में अटल बिहारी वाजपेयी जनसंघ के टिकट पर पहली बार लोकसभा पहुंचे। जिस रामजस कॉलेज में राजकुमारी के पति ब्रजनारायण पढ़ाते थे, वहां अटल बिहारी वाजपेयी को भाषण देने के लिए अनुरोध किया गया। अटल बिहारी वाजपेयी का भाषण सुने राजकुमारी भी आई थी। लव लेटर देने के ठीक पंद्रह साल बाद अटल बिहारी और राजकुमारी की दोबारा मुलाकात हुई। अब अटल और राजकुमारी फिर से मिलने जुलने लगे, दोनों में बात मुलाकात होने लगी। एक दिन बात करते करते राजकुमारी ने अटल बिहारी वाजपेयी को उस प्रेम, प्रेम पत्र के जवाब के बारे में बताया और कहा कि मैंने आपके खत का जवाब तभी दे दिया था और मैंने उसमें लिखा था कि मैं भी आपको पसंद करती हूँ। जब राजकुमारी खत के बात की जवाब दे रही थी तब अटल जी काफी भावुक हो रहे थे, क्योंकि अटल जी ने उस खत का इंतजार पिछले पंद्रह साल से हर रोज किया था। इसके बाद अटल जी अक्सर राजकुमारी से मिलने उनके घर पर जाने लगे। बाद में जब अटल बिहारी वाजपेयी देश के प्रधानमंत्री बने, उन्हें दिल्ली में एक बड़ा सा सरकारी बंगला मिला तो राजकुमारी उनके पति और उनकी दो बेटियों के साथ अटल जी के घर पे ही शिफ्ट हो गए। हिंदुस्तान की राजनीति का यह पहला वाकया था जब प्रधानमंत्री के सरकारी आवास में कोई ऐसा शख्सियत रह रहा हो जिसे प्रोटोकॉल में कोई जगह नहीं दी गई थी, लेकिन उनकी उपस्थिति को सबने खुले दिल से मंजूर किया। आज की राजनीति में एक ओर सत्ता पक्ष और विपक्ष एक दूसरे की नीयत और संस्कार पर कटाक्ष करते नहीं थकते हैं, वहीं उस समय एक ऐसा दौर था जब राजनीति में सुचिता थी, एक दूसरे के प्रति सम्मान था। पक्ष हो या विपक्ष, सबने एक दूसरे का सम्मान करना कभी नहीं छोड़ा। अटल जी और राजकुमारी का रिश्ता इतना पवित्र था कि किसी विपक्षी पार्टी ने भी इस पर कभी सवाल नहीं उठाया। अटल बिहारी वाजपेयी की जीवनी लिखने वाली सागरिका घोष लिखती हैं, एक बार अटल के दोस्त बलबीर पुंज ने उन्हें बताया था कि जब वे पहली बार अटल जी के घर गए थे तो उन्होंने राजकुमारी और उनके पति को वहां देखा था, जो उन्हें बहुत अजीब लगा। लेकिन जब इन तीनों को आपस में खूब बातें करते देखा, हंसी मजाक करते देखा, तो उन्होंने भी इस बारे में सोचना बंद कर दिया। उन्नीस सौ अस्सी में राजकुमारी ने एक इंटरव्यू में बताया था कि उनकी और अटल के बीच जो परिपक्व संबंध है उसे बहुत कम लोग ही समझ पाएंगे। राजकुमारी ने अपने पति के बारे में बताया कि मुझे और अटल को मेरे पति को इस रिश्ते के बारे में कभी सफाई नहीं देनी पड़ी और उन्होंने भी कभी इस पर कोई सवाल नहीं उठाया। अटल जी राजकुमारी को हाई कमांड के नाम से बुलाते थे। एक बार एक बड़ा पत्रकार अटल जी का इंटरव्यू लेने के लिए उनके आगे पीछे दौड़ रहे थे, लेकिन अटल जी उन्हें इंटरव्यू देने को राजी नहीं हो रहे थे। तब उस पत्रकार ने डायरेक्ट राजकुमारी को कॉल लगाया और अपनी परेशानी बताई।
तब राजकुमारी ने कहा, आप कल 10 बजे आइए, उम्मीद है आपको इंटरव्यू मिल जाएगा। जब वह पत्रकार अगले दिन 10 बजे वहां पहुंचता है तो अटल जी पहले से ही वहां तैयार होकर बैठे थे। उस पत्रकार को देखते ही अटल जी ने कहा, आपने तो डायरेक्ट हाई कमांड से ही बात कर ली, अब मैं आपको कैसे मना कर सकता हूं। इसके बाद अटल जी ने उस पत्रकार को एक लंबा इंटरव्यू दिया था। अटल जी और राजकुमारी कौल के बीच कुछ इस तरह का अनकहा और सच्चा रिश्ता था। आज अटल जी की पुण्यतिथि है। ऐसे में देश के कोने-कोने से लोग उन्हें श्रद्धांजलि दे रहे हैं और उनके द्वारा किए गए काम को याद कर रहे हैं। आपको यह कहानी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। बाकी खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए जनता जंक्शन। कैमरे के पीछे हमारे सहयोगी हैं पीयूष। बहुत बहुत धन्यवाद।